हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, NEET UG counselling MCC का न्यू नोटिस क्या है, आपके अलॉटमेंट STRAY VACANCY में क्या बिग न्यूज़ है, एमबीबीएस की सीट के बारे में आपको क्या बताने वाला हूं दोस्तों, बने रहिएगा चैनल के साथ और देखते रहिए दोस्तों वीडियो अंत तक। आपको बताने वाला हूं दोस्तों दो ऑफिशियल अपडेट। जी हां, आपको एक दो ऑफिशियल अपडेट देने वाला हूं दोस्तों, इसीलिए एक मिनट का जो वीडियो है पूरा देख लीजिए। उससे पहले जितने ही मेरे फ्रेंड चैनल को नए देख रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि नई नई नोटिफिकेशन दोस्तों आपको मिलती रहे टाइम टू टाइम। अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि 2022 का जो स्ट्रेटजी होगी उसका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस क्या रहेगा, उन सभी के बारे में दोस्तों हमारे चैनल पर डिस्कस किया जाएगा। अब दोस्तों आगे आने वाले counselling तक आपका साथ नहीं छोड़ने वाला दोस्तों हमारा चैनल आपको पल पल बताता रहेगा कि आप लोग यहाँ पर गलती करोगे, तो पहले ही दोस्तों ऐसा बता देने से आप जो नई कमर है वो दोस्तों कैसी गलती बिल्कुल भी नहीं करेंगे। तो जितने भी सीनियर स्टूडेंट सुन रहे हैं मेरी वीडियो को, तो उनसे रिक्वेस्ट है कि अपने जूनियर को दोस्तों चैनल को सजेस्ट कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि जो गलती दोस्तों आप लोगों से हुई है वो दोस्तों आपके जो स्टूडेंट्स हैं, आपके जो जूनियर है उनसे बिल्कुल भी ना हो। तो दोस्तों चलते हैं बिना समय गवाए हमारे दो ऑफिशियल अपडेट की तरफ। अब दोस्तों आपको पहले बता दूं कि पहला अपडेट तो दोस्तों आपको पता है कि जो दोस्तों कोविड वॉरियर है, वो जो पाँच स्टूडेंट है दोस्तों, उनकी जो अलॉटमेंट है वो यहाँ पर आ चुकी है। वो बिल्कुल आप देख सकते हो, ये आपके लिए ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं रहने वाली, इसलिए मैं इस पर ज़्यादा बात नहीं करता। अब हम चलते हैं हमारे सिर्फ डायरेक्टली पीडीएफ पर और आपको बताते हैं, वहाँ पर एक लिस्ट दी गई है पूरी MBBS अलॉटमेंट स्टूडेंट्स की, वो दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको क्या दिख रही है, गाइडलाइंस दिख रही है for STRAY VACANCY round for NEET under graduate courses. ये आप दोस्तों पूरी पीडीएफ यहाँ से दोस्तों डीम्ड, जिपमर, एम्स, ये दोस्तों यहाँ पर सब सब लिखे हुए हैं। 15% उन्होंने कोटा ऊपर आप देख सकते हो। यहाँ पर दोस्तों आपको एक नीचे लिस्ट दी गई है, यहाँ पर ये गाइडलाइन दी गई है, ये आप पढ़ लीजिएगा। और दोस्तों गाइडलाइन के बाद आपको ये देखिए पॉज करके आप वीडियो ये गाइडलाइन पढ़ लेना आराम से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और उसके बाद दोस्तों क्या आपको ये देखिए यहाँ पर आपको नेम समेत, रैंक समेत, रोल नंबर समेत यहाँ पर एक लिस्ट दी गई है 132 पेजों की, eligible candidate list for STRAY vacancy round UG 2021 MBBS। यहाँ पर दोस्तों ये सारी डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ हैं। अब दोस्तों आप बोल रहे होंगे इनकी तो फीस थोड़ी हाई होगी। जी हाँ दोस्तों, अब जो दोस्तों बिल्कुल ठीक ठाक फैमिली से बिलोंग करता है और या अफोर्ड कर सकता है और वो इन सीटों को आराम से ले सकता है। अगर आप सोच, सोच रहे हो कि आपका अगर मान लीजिए नया नेम है और आप अफोर्ड नहीं कर सकते, तो दोस्तों आप लोन के लिए अप्लाई बिल्कुल कर सकते हो स्टूडेंट के लिए, क्योंकि ये एक बहुत बेहतरीन अपॉर्चुनिटी होगी। अगर आप नहीं साल गंवाना चाहते तो अपना, तो लोन का प्रक्रिया दोस्तों शुरू कीजिए और यहाँ पर जाकर आप एडमिशन बिल्कुल आसानी से ले सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको लास्ट में ले चलता हूँ और बताते हैं आपको कि कितनी, ये देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको 6380 यहाँ पर छः हज़ार तीन सौ अस्सी के आसपास दोस्तों स्टूडेंट हैं और बिल्कुल बहुत बड़ी बात है STRAY VACANCY के अंदर से आपने यहाँ पर मौके पे दोस्तों चौका मार लेना है। अगर आप लोग बिल्कुल फीस अफोर्ड कर सकते हैं, सर्च कीजिए, आपके पास कॉलेज का नाम है, आपके पास आपका नेम है, नंबर है, सब कुछ है दोस्तों। तो इसलिए यहाँ पर आप बिल्कुल भी मत चूकिएगा और देखिएगा कि हमें अगर लोन का प्रोसेस हो तो वो कैसे होगा। अगर अदरवाइज़ कोई फीस की प्रॉब्लम नहीं है तो दोस्तों दी मोस्ट ब्यूटीफुल थिंग्स होगी आपके लिए। तो दोस्तों इसी के चलते आप लोग के सभी को दोस्तों ऑल the best है जो STRAY VACANCY round की वेट कर रहे हैं। और दोस्तों 2022 की एग्जाम के बारे में और उनकी exam date, exam strategy, previous question paper सब कुछ दोस्तों हमारे चैनल पर बताया जाता है। तो सभी से रिक्वेस्ट रहेगी कि चैनल को सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।